और कैसे हो उमीद है आप अच्छे ही होंगे माफी चाहते हैं इतने दिन से वीडियो नहीं डाल पाया थोड़ा अर्जंट काम था तो थोड़ा भीजी हो गए थे बाकी दिरिश्यम मूवी का ट्रेलर आपने देख लिया होगा दिरिश्यम 2 दो अक्तूबर की कहानी दुबार रिवाइंड हो रही है और जितने भी मीम बन रहे थे उसका जवाब इस मूवी में दिया गया है एक डाइलव में जहां पर अक्षे खना कहते हैं कि दो अक्तूबर को लाल बहादुर जी का जन्म दिन होता है हमारे शास्तिरी जी का और वहीं पर महात्मा गांदी जी का जन तो मैं आपको ये बता दूँ कि जो मोहनलाल जी की असली वाली दिरिश्यम मूवी है उसका दूसरा भाग पहले आ चुका है और हमने देख भी लिया है हमको पता है क्या होने वाला है पर क्या चेंजिस ये करेंगे क्या टूइस्ट ये अपनी तरफ से कोई डालने ही कोशि कहानी वाली मूवी के साथ कोई शेडखानी की जाए और की भी नहीं गई है जितना मुझको ट्रेलर में देखके लगा और अगर आपने ट्रेलर देखा होगा तो लास्ट में जो कनफेशन है अजिदेवगन का वो सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट होने वाला है इस मोवी आपकी सोच से बहुत ज़्यादा आलग होने वाली है बहुत ज़्यादा मैं आपको यकीन दिलवाता हूं कि जब आप यह मूवी देखोगे तो इसके आखरी मिनट तक आखरी मिन तक मतलब आखरी दस पंद्रा मिनट तक आप सोचते रहोगे कि भाई साबए क्या हो बाद आपका दिमाग एकदम हवा में उड़ जाएगा क्या भे ये तो सोचा ही नहीं था ऐसा आप बोलोगे सच में बहुत अच्छी कहान ही है भाई साफ और बहुत जारा टर्न एंट विश्ट हैं दिरिशम 2 में मुझे लगा था दिरिशम 2 देखने के बाद की बस अब इसस आगे तो कुछ नहीं होगा आप क्या सोच लेंगे ये लोग पर नहीं भाई साफ दिरिशम 3 का भी अनाउस्मेंट हुआ है हमारे तो यही सुनने में आया है तो आते हैं इसके ट्रेलर पर जो मुझे सबसे बहतरीन चीज इसमें लगी कि अक्षे खन्ना जी को इसमें एड क आपको फाइंड करना है कि वह करेक्टर कहां है क्योंकि अभी अगर मैं आपको बता दूंगा कि वह कौन सा बंदा है तो एक स्पोईलर की तरह हो जाएगा ऐसा मुझे लगता है क्योंकि दूसरे भाग में आपको बहुत सारे नए-नए करेक्टर देखने को मिलेंगे और हर करेक्टर आपको सर्प्राइज करेगा भाइसा बहुत जड़ा सर्प्राइज करेगा जितना ट्रेलर में दिखाया नहीं है उससे ज़्यादा मैंने आपको डिटेल दे दी है क्योंकि मैंने औरीनल देखी है तो अब तो बस इनतजार है मुवी का कहा जा रहा है कि नमंबर म रिमेक यानि की एक बावसीर होने पर आदमी थोड़ा सा भी बैठे तो दर्द होता है ने जटका लगता है क्रेंट सा वैसा ही हाल इस वक्त हुआ है बोलीवुड में रिमेक का नाम सुनते ही ओडियंस लाल हो जाती है और थेटर को छोड़ कर अपने घर पर वापिस आके बै से वह भी बताईए बाकी मिलेंगे एक फंटास्टिक सी वीडियो के साथ एक फंटास्टिक से अपडेड के साथ अब तक लिए जाहिंद